हेलो मेरी फैमिली, कैसे हो आप? डिजिटल दुनिया के तमाम दोस्तों का मैं आरडी हार्दिक स्वागत करता हूँ, अभिनंदन करता हूँ। एक और बेहतरीन सवाल और कमाल का क्वेश्चन और कमाल के तरीके, हमेशा कहता हूँ कम पढ़ें लेकिन काम का पढ़ें तो आप समय से कमाल कर देंगे। और उसी के साथ मैं ये क्वेश्चन जो आपकी स्क्रीन पे नजर आ रहा है कि यदि बिक्री मूल्य को तिगुना कर दिया जाए, बिक्री मूल्य को तिगुना कर दिया जाए तो लाभ है वो 5 गुना हो जाता है, तो लाभ कितना प्रतिशत है? इस प्रकार के प्रश्न प्रीवियस पेपरों में आपसे पूछे हुए हैं। कुछ बच्चों ने मुझे व्हाट्सअप एसएमएस करा था कि सर इन प्रश्नों का क्या बेहतरीन सॉल्यूशन हो सकता है आपके हिसाब से, वो आप कीजिए। ये देखिए एसएससी के द्वारा कई बार इसे पूछा गया, रेलवे में कई बार पूछा गया, UP police वगैरह इस प्रकार से कई बार पूछा गया। तो आप धैर्य से इस छोटे से वीडियो को शुरू से एंड तक देखिएगा। इसके बाद, आज के बाद ये सारी चीजें आपके जहन से दूर निकल जाएँगी कि इन प्रश्नों में कोई डर भी होता है। एक चीज को खरीदना होता है, एक उसे बेचना होता है। सीपी मतलब कॉस्ट प्राइस खरीदना, एसपी मतलब सेलिंग प्राइस बेचने वाला मूल्य। तो प्रश्न ने क्या कहा है मेरे दोस्त, जब भी लाभ प्रतिशत में सोचना हो तो खरीदना आप 100 रुपए का माने, मान लो मैंने 100% में उस राशि को खरीदा तो प्रश्न के अनुसार उसे बेचा होगा। अब मुझे नहीं पता कितने में उसे बेचा गया था, लेकिन कहा गया बिक्री मूल्य को डबल कर दिया जाए, बिक्री मूल्य दोगुना कर दिया जाए तो जो लाभ का मामला है वो तिगुना हो जाता है। लाभ कितना हो जाता है मेरे भाई? तो आप कहेंगे सर लाभ तिगुना हो जाता है अकॉर्डिंग टू क्वेश्चन। आप देखिए कैसे सोचना है, ये बिक्री मूल्य कैसे सोचना है, ज्यादा से ज्यादा 3 सेकंड का मसला है ये। अब लाभ तिगुने का मतलब सोचिए, 100 रुपए की कोई वस्तु आपने खरीदी है, 3 गुना लाभ का मतलब है 300 रुपए उस पे कमाएगा, तो 100 रुपए में खरीदे, 300 रुपए कमाए, तो बेचे कितने में मेरे भाई? आप कहेंगे सर 400 रुपए में बिकवा दो उसे, 400 में हमने बिकवा दिया, कोई दिक्कत नहीं है। फिर अब आपसे कोई ये कहे कि भाई अब इसे पहले कितने में खरीदा हो गया, तो ये डबल करने से 400 आया होगा, तो डबल से पहले कितना रहा होगा, 200 रहा होगा। तो 100 रुपए की चीज को 200 में बेचा जाए तो 100% का लाभ होता है मेरे भाई। 100 रुपए की वस्तु 200 में बिकी, फिर 200 को डबल किया तो वो 400 में हुआ, तो पहले जो 100 रुपए का लाभ था वो अब जाके ट्रिपल हो गया, 300 रुपए का हो गया। बहुत आसान है ना, कितना इजी है। चलिए अगले प्रश्न को करके दिखाता हूं। UP police कांस्टेबल आगामी भर्ती में भी किसी शिफ्ट में आपको देखने को मिल जाए तो आपके लिए वारे न्यारे हैं।
चलिए तो इसे कैसे करता, फटाक से परीक्षा में क्या करते, सीपी और एसपी लगाते। आपको परसेंट में लाभ चाहिए तो 100% सीपी को मानिए कि 100% में खरीदा है, फिर बेचने का मुझे कोई पता नहीं है, लेकिन प्रश्न के अनुसार तिगुने में बेचा। जब इसे ट्रिपल कर दिया जाए तो ट्रिपल कर दिया जाए तो अब लाभ कितना हो जाता है? आप कहेंगे सर ऐसा कर देने से लाभ 5 गुना हो जाता है। अब समझिएगा मेरे भाई कि 5 गुना लाभ किसे कहते हैं। तो आप कहेंगे सर 100 रुपए की कोई वस्तु हो तो हम 5 गुना लाभ कब कमाएंगे, जब 500 रुपए कमाए। तो 100 रुपए का 500 रुपया लाभ हो तो फिर वस्तु कितने में बिकी होगी, 600 रुपए में बिकी होगी। और ये पहले का ट्रिपल है, पहले से तिगुना है, तो पहले वाली चीज कितनी रही होगी, 200 रही होगी। तो पहले लाभ कितना रहा होगा, 100 रुपए में खरीदो 200 रुपए में बेचो, तो आप कहेंगे सर 100% का लाभ रहा होगा। तो 100% का पहले लाभ रहा होगा, 100 वाली चीज 200 में बिकी होगी, फिर उसका तिगुना किया गया तो वो 600 में बिकी, तो पहले के बजाय लाभ 5 गुना हो गया है। थी ना आसान बात, और उम्मीद करता हूं ये चीज आपको बेहद पसंद आई होगी। तो वीडियो पे नए हैं तो वीडियो को लाइक शेयर कर दें और सब्सक्राइब तो जरूरी है ही। जब भी अब आगामी परीक्षा में आए तो ऐसा डायरेक्ट सोच दें कि सर 100 वाली चीज को पता नहीं कितने में बेचा होगा, लेकिन उसे डबल में बेचा तो लाभ 5 गुना हुआ। 5 गुना लाभ का मतलब 500 रुपया इसमें जोड़ दीजिए तो 600 रहा होगा, और ये डबल किया होगा, वो ट्रिपल किया होगा, ये ट्रिपल रहा है तो 200 डबल किया होगा तो 300 रहा होता ऊपर। तो ये 100 रुपए वाली वस्तु 200 में बिकी तो 100 रुपया आपका प्रॉफिट 100% इस पे हो गया है। तो ये दोनों प्रश्न अब जब भी आए, जब भी ऐसे प्रश्न आते रहे हैं तो इन्हीं आंकड़ों के साथ आए हैं, तो फटाक से आपने देख लिया होगा इनको। तो अब आपको चीजें क्लियर हो गई होंगी। फिर से परीक्षा में इसे डायरेक्ट सोचना हो तो मैं फिर से आपकी स्क्रीन पे चला देता हूं। 100 रुपए में किसी वस्तु को खरीदा, पता नहीं कितने में बेचा, फिर कह रहा है दुगने में बेचिए, डबल कर दीजिए, डबल का पता नहीं कितने में बेचा, 3 गुना लाभ, 3 गुना लाभ होता है 300 का लाभ, तो यहां से 300 का लाभ मतलब बिका कितने में होगा, 400 में, और डबल का मतलब रहा होगा पहले 200 में बेचा होगा। तो आप कहेंगे सर 100 रुपए पर 100 रुपया लाभ होता है तब 200 में बिकती, तो 100% आपका रिजल्ट होता। ये दोनों प्रश्न बहुत इजी हैं, बस दुगना तिगुना चौगुने की जगह 5 गुना 6 गुना 7 गुना इस प्रकार से इन फ्यूचर आ सकता है। तो ये हमारी वीडियो आपको पसंद आई तो आप अपने दोस्तों तक शेयर कीजिए, लाइक कीजिए चैनल को, और सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लीजिए। मैथ और रीजनिंग में करना चाहते हैं टॉप स्कोर तो आप आज ही जुड़े RD Sir से। बिना देरी किए ये जो नंबर आपकी स्क्रीन पे दिख रहा है 9928930977, WhatsApp SMS कीजिए और 150 रुपए में हमारे कोर्स मिलते हैं, उसे आप देख सकते हैं। यूट्यूब की प्लेलिस्ट में भी बहुत सारे वीडियो पड़े हैं, उनको देखकर भी आप तसल्ली कर सकते हैं। कम पढ़ें परंतु काम का पढ़ें और RD Sir से पढ़ें तो कमाल, आप भी कमाल कर देंगे। इसी के साथ विदा लेता हूं। इस नंबर पर एसएमएस करना नहीं भूलिएगा यदि आप मैथ्स रीजनिंग को बेहतर ढंग से और बेसिक ढंग से सीखना चाहते हैं। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक खुश रहिएगा और अपना ख्याल रखिएगा। धन्यवाद।